हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बटर भुर्जी की रेसिपी जो बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। एक butter bhurji की रेसिपी बड़े बूढ़े बच्चों सभी को बहुत ही पसंद आएगा। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें तकरीबन चार एग लेने होंगे। यहाँ पर मैंने चार एग ले लिया है। अब हमें एक कढ़ाई लेनी होगी और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखकर हम इस रेसिपी को बनाएंगे। अब यहाँ पर एक बड़ा चम्मच मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। आप खाने का कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें आधा चम्मच ज़ीरा वाइट वाला यूज़ करेंगे, तड़का देंगे इससे। ये हल्का तड़कने लगे तब हम इसमें चार मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप कर लिया है बारीक, उसको ऐड करेंगे और हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक कि इसे हम फ्राई करेंगे। यहाँ पर मैंने हरी मिर्च को तीन बारीक कट कर कर ऐड किया है। आप अपने हिसाब से तीखा रख सकते हैं। देखिए यहाँ पर हम प्याज को हल्का फ्राई करेंगे, जब तक इसे फ्राई करेंगे जब तक ये हल्का सा इसका कलर चेंज ना हो जाए। यहाँ पर देखिए प्याज हमारी ट्रांसपेरेंट होना शुरू हो गई। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर को यूज़ करेंगे और आधा चम्मच ही हम इसमें लाल मिर्च पाउडर को ऐड करेंगे और आधा चम्मच हम नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ करिएगा। और साथ ही साथ इसमें आधा चम्मच हम धनिया पाउडर को यूज़ करेंगे और थोड़ा सा हम भुना हुआ ज़ीरा पाउडर को यूज़ करेंगे। और अब हम साथ ही साथ इसमें डालेंगे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक चॉप कर कर ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसे ढककर पकने के लिए छोड़ दिया है, जब तक ये टमाटर गल ना जाए। देखिए हमारा टमाटर अच्छे से गल चुका है, तीन से चार मिनट हो चुका है। अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका पानी, जो टमाटर का पानी होता है, ये अच्छे से भुन ना जाए। यहाँ पर देखिए टमाटर का पानी अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें एग ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने फोर एग को तोड़कर ऐड कर लिया है और अब हम फटाफट से फोर एग को तोड़कर ग्रेवी में ऐड कर लेंगे। और देखिए इस पोजीशन में, मतलब जब हम एग ऐड करें तब हम गैस की फ्लेम को हम हाई कर कर ही एग को भूनें। यहाँ पर हमें भूनते हुए तीन से चार मिनट हो चुका है हाई फ्लेम पर। अब हम इसमें एक बड़ा सा टुकड़ा बटर का ऐड कर कर मीडियम फ्लेम पर ही हम एग को तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और अब हम इसमें साथ ही साथ ऐड करेंगे धनिया के थोड़े पत्ते और इसे चलाकर हम सर्व करेंगे। हमारी egg bhurji बटर वाली बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसे सर्व करेंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी।